Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो हम आज सीखने वाले हैं baby girls के लिए short haircut, जिसे मशरूम haircut भी बोलते हैं बहुत सारे लोग। तो चलिए देखते हैं स्टेप बाय स्टेप कैसे किया जाता है। एकदम सिंपल तरीके से मैं बताऊंगा कि कैसे करना है आपको। तो वीडियो पे बने रहिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए। अगर हाँ आपको ये वीडियो थोड़ी भी नॉलेजेबल लगती है तो आप लाइक ज़रूर कीजिए। तो सबसे पहले आपको हेयर के ऊपर स्प्रे करना है, अच्छे से वेट करना है हेयर को। जितने भी टैंगल्स है आप कोम से निकाल दीजिए। देख सकते हो मैं कैसे कर रहा हूँ। टैंगल्स निकालने के बाद आपको हेयर को जो है दो पार्ट में डिवाइड करना है। दो ही पार्ट करने हैं उनके, क्योंकि मैं सिंपल तरीका बताने वाला हूँ कि ये haircut करने का। तो कुछ इस तरीके से आपको हेयर जो है डिवाइड करने हैं। डिवाइड करने के बाद उनको टाई कर दीजिए। जो रेडियल सेक्शन है हमारा, बाजू का सेक्शन जो एयर के ऊपर का सेक्शन है, उसको आप टाई कीजिए सेक्शन क्लिप से। सेक्शन क्लिप से टाई करने के बाद मैं आपको नेक्स्ट स्टेप बताऊंगा कि क्या करना है आपको। और हाँ, ये मैंने वीडियो इसलिए बनाई है क्योंकि मुझे बहुत से कमेंट्स आते थे कि आप baby girls के ऊपर शॉर्ट वाला haircut की वीडियो बनाइए। तो सबसे पहले आपको नेक एरिया के यहाँ एक स्ट्रेट लाइन बनानी है। देख सकते हो मैंने जैसे बनाई है वैसे ही आपको बनानी है, एक स्ट्रेट लाइन बनानी है। जस्ट ये हमारा बेस होगा। इसके बाद जो रहेगा हम वो आगे वाला प्रोसेस करेंगे। तो सबसे पहले आपको यही करना है, जितने भी हेयर है, जितने भी आपके हेयर के ऊपर बाल आ रहे हैं, उतने सबको आपको कट करना है अच्छे से। एक अच्छी सी बॉर्डर बनानी है। उसके बाद जो रहेगा वो आगे वाला प्रोसेस, आगे वाले स्टेप जो है वो हमें करने हैं। तो देख सकते हो मैं कैसे कर रहा हूँ, वैसे ही आपको करना है। एकदम सिंपल प्रोसेस है, कुछ इतना टेक्निकल नहीं है, आप भी कर सकते हो। जस्ट आपको हेयर को जो है नी, नीचे खींचना है अच्छे से। खींचने के बाद जो भी एक्स्ट्रा हेयर्स आ रहे हैं बॉर्डर पे, उतने सारे आपको सीजर से कट करने हैं। तो बहुत से लोग कंफ्यूज होते हैं baby girls के लिए कौन सा haircut करे जो कि शॉर्ट भी रहे और थोड़ा सा baby girls का भी लुक आ जाए। तो ये haircut आप कर सकते हो, काफ़ी इजी haircut है। और हाँ, मुझे कमेंट ज़रूर कीजिए कि नेक्स्ट वीडियो आपको किसके ऊपर चाहिए, तो मैं वो वीडियो लाने की कोशिश करूँगा। ये वीडियो जो भी है वो भी मैंने आपके कमेंट्स के बेस के ऊपर मैंने बनाई है ताकि आप भी सीख सको। मुझे बहुत से कमेंट्स आ रहे थे कि आप baby girls के ऊपर एक शॉर्ट वाला haircut का वीडियो बनाइए। तो चलिए, हमारे बैक साइड की जो बॉर्डर थी वो कंप्लीट हो चुकी है। हम अभी आ रहे हैं आगे वाले हेयर्स की तरफ। उनको भी आपको बॉर्डर लाइन से ही कट करना है। जितने भी एक्स्ट्रा आ रहे, जितने भी आपको एक्स्ट्रा दिख रहे हैं, आपको उसको कट करना है, एक स्ट्रेट लाइन देनी है। उसके बाद जो रहेगा वो आगे वाले स्टेप्स आपको करने हैं। तो देख सकते हो मैंने हेयर को जो है थोड़ा सा एब्रो की लाइन तक मैंने कट किया है ताकि थोड़े से हेयर जो रहे बड़े रहे। आप उस बाद में कट कर सकते हो, एकदम से ही ऊपर मत कट करना, क्योंकि अगर एकदम से ऊपर कट करोगे तो फिर बाद में शॉर्ट हो जाएंगे ज़्यादा। तो इतने हेयर आप मैनेज कर सकते हो, चाहिए तो शॉर्ट भी कर सकते हो। तो कुछ इस तरीके से आपको बॉर्डर बनानी है। बॉर्डर बनाने के बाद जितने भी हेयर एक्स्ट्रा आ रहे हैं उनको अच्छे से कट करना है। अगर किसी को मेरे salon का एड्रेस चाहिए, कुछ सर्विसेज करवानी है आपको, तो गूगल पे जाकर आपको ट्रांसफॉर्मेशन salon सर्च करना है। वहाँ पर जो है मेरा वो आपको नंबर भी मिल जाएगा और salon का जो एड्रेस है वो भी आपको मिल जाएगा। तो बॉर्डर होने के बाद आपको करना है, अगर आपके पास ट्रिमर है तो ट्रिमर का सबसे बड़ा नंबर आप यूज़ कीजिए, जैसे कि थर्टी एम एम, चार नंबर बोलते हैं उसको। तो आपको जस्ट बॉर्डर पे मारना है नेक एरिया की हाथ। देख सकते हो मैं कैसे कर रहा हूँ, वैसे ही आपको करना है, ज़्यादा ऊपर नहीं लेके जाना है ट्रिमर को, जस्ट बॉर्डर पे आपको ट्रिम करना है हेयर को। अगर आपके पास ट्रिमर नहीं है तो आप सीजर से भी कट कर सकते हो। बस आपको एक नेक एरिया की यहाँ एक स्ट्रेट लाइन से नीचे ही आपको ट्रिम करना है। देख सकते हो मैंने कैसे किया है, वैसे ही आपको करना है। आपको एयर के ऊपर नहीं करना है, आपको जस्ट बैक साइड में ही करना है। उसके बाद जो है आपको सीजर से उसका जो भी एक्स्ट्रा हेयर से आपको कट करना है। तो पहले ट्रिमर से अच्छे से करके लीजिए और ट्रिमर का याद रखिए कि बड़ा नंबर ही यूज़ कीजिए, पहले बड़ा ही कीजिए। अगर आपको ज़्यादा लगे तो उससे एक नंबर नीचे यूज़ कीजिए। तो हेयर ट्रिम करने के बाद आपको जो छोटा ट्रिमर लेना है, जो कि बॉर्डर के लिए देख सकते हो, एक स्ट्रेट लाइन पीछे बनानी है। और जो भी एक्स्ट्रा हेयर से जो कि हमने गाइडलाइन बनाई थी, हमने जो भी एक बॉर्डर बनाई थी, उसके जो बाहर के हेयर से आपको वो ज़ीरो के ट्रिमर से पूरे क्लीन करने हैं अच्छे से। देख सकते हो मैंने किया है, वैसे ही आपको करना है और जो बाकी बचे हुए हेयर थे वो सीजर से मैं कट कर रहा हूँ। और हाँ दोस्तों, मैं ट्राई कर रहा हूँ कि वीडियो जो है वो ज़्यादा बड़ी ना हो, क्योंकि आप भी बोर हो जाओगे। जस्ट मैंने वीडियो को फास्ट किया है और मैंने कोई भी पार्ट स्किप नहीं किया है। अगर पार्ट में कोई स्किप करता हूँ तो आप भी कंफ्यूज रहोगे कि आपने ये कैसे किया। तो देख सकते हो मैं पूरा स्टेप जो है, पूरी जो डिटेल है वीडियो वो सारी लेकर आया हूँ, तो आपको भी किसी पार्ट में कन्फ्यूज़न ना रहे। और हाँ, आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो, वहाँ पर भी आपको नए नए अपडेट्स मिलेंगे, जो भी हमने सर्विसेज क्लाइंट्स को की है वो आपको देखने मिलेंगे। तो मैंने जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में मैंने दी है, आप मुझे वहाँ जाकर फॉलो कीजिए। इस वीडियो में आपको कहीं पे भी कंफ्यूजन लगे, कहीं पे भी डाउट लगे तो मुझे कमेंट्स कीजिए, उसमें डाउट को क्लियर करने की कोशिश करूँगा और मैं कमेंट्स का आपके रिप्लाई ज़रूर दूँगा। तो चलिए, बॉर्डर होने के बाद आपको अच्छे से एक्स्ट्रा हेयर जितने भी आ रहे हैं उनको अच्छे से कट करना है, कहीं पे भी एक्स्ट्रा हेयर नहीं रहने चाहिए। अच्छे से चेक कीजिए, दो से तीन बार आप चेक कीजिए, कहीं पे भी एक्स्ट्रा या फिर कहीं पे भी अनइवन हेयर जो रहेंगे वो ना रहे। अच्छे से लेवल कीजिए। हमारा 80 परसेंट जो haircut है वो ऑलमोस्ट हो चुका है। देख सकते हो आप कितना सिंपल प्रोसेस था, 10 मिनट के अंदर जो है मैंने haircut जो है अपना कंप्लीट कर दिया है। तो इतना सा स्टेप्स है, इतना ही आपको फॉलो करना है, एकदम आसान तरीका है, आप भी कर सकते हो। अगर आप फ्रेशर हो तो आपको जस्ट सीजर होल्डिंग की प्रैक्टिस करो, आ, बाकी कहीं पे आपको प्रॉब्लम नहीं आएगा। देखिए सीजर होल्डिंग अगर अच्छे से कर लेते हो तो बाकी का जो प्रोसेस हो इतना मुश्किल नहीं है। तो सीज़र होल्डिंग के ऊपर भी मैं वीडियो लाने की कोशिश करूँगा, कैसे सीज़र पकड़ते हैं, कैसे उसको चलाना होता है, कैसे होल्ड करते हैं, ये सारी चीज़ें मैं जो नेक्स्ट वीडियो में लाने की कोशिश करूँगा। अगर आपको किसी और haircut में भी प्रॉब्लम होता है, कंफ्यूज होते हो तो मुझे कमेंट ज़रूर कीजिए, मेरा नेक्स्ट वीडियो जो है वो आपके कमेंट के ऊपर डिपेंड करता है। तो चलिए देखते हैं, लेवल तो ऑलमोस्ट हमारा हो चुका है, अच्छे से हम चेक करेंगे, कहीं पे भी एक्स्ट्रा नहीं रहने चाहिए हेयर। तो हमारी लेवल जो है वो अच्छे से हो चुकी है। अब हम करेंगे ब्लो ड्राई, हेयर को थोड़े से ड्राई करेंगे ताकि हेयर के ऊपर टेक्सचरिंग भी कर सके। तो पहले आपको ड्राई करने हेयर को अच्छे से, कहीं पे भी वेट नहीं रहने चाहिए हेयर, क्योंकि हेयर को अगर टेक्सचरिंग करना है तो आपको हेयर को जो है ड्राई करना होगा। वेट हेयर पे आप टेक्सचरिंग ना करें क्योंकि ज़्यादा haircut होने के कारण पैची लुक आ सकता है। तो आपको अच्छे से पहले ड्राई करना है, हेयर को सेट करना है, जैसे भी उनको रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से आपको सेट करना है। उसके बाद जो है आप टेक्सचरिंग कर सकते हो। तो चलिए हम करेंगे पहले अच्छे से ड्राई। और मशरूम कट में जो आपको 32 नंबर का ही ब्रश यूज़ करना है, क्योंकि उससे जो है वो अच्छे से सेट भी होता है और अच्छे से वॉल्यूम भी आ जाता है। तो अगर बड़ा ब्रश लोगे तो इतना अच्छा वॉल्यूम नहीं आएगा, इतना अच्छा सेट जो है हेयर नहीं रहेंगे। तो देख सकते हो मैं कैसे टेक्सचरिंग कर रहा हूँ, आपको जस्ट बीच बीच के हेयर जो है जहाँ पे ज़्यादा वॉल्यूम लग रहा है वहाँ पर आपको खाली टेक्सचरिंग करना है। ऐसे ही टेक्सचरिंग करना है जैसे मैं कर रहा हूँ। और आपको टेक्सचरिंग का जो है टेक्निक भी आप देख सकते हो कैसे कर रहा हूँ मैं आपको, ऐसे ही कीजिए। इसमें आप थिनिंग सीजर भी यूज़ कर सकते हो, ऐसा कुछ नहीं नॉर्मल सीजर से ही कट करना है। थिनिंग सीजर भी आप कर सकते हो यूज़, पर थिनिंग सीजर अगर किसी को चलाना नहीं आता तो उसमें जो है ज़्यादा हेयर कट होने के कारण उसमें से भी पैची लुक आने के चांसेस होते हैं। तो बेटर रहेगा आप नॉर्मल सीजर से ही टेक्सचरिंग करें जैसे कि मैं कर रहा हूँ ऐसे ही। ऑलमोस्ट जो हेयर कट है हमारा कंप्लीट हो चुका है। आपको तो दिख ही रहा होगा कितना प्यारा लग रहा है हेयर कट, कितना अच्छा वॉल्यूम जो है वो आ चुका है और मशरूम टाइप का थोड़ा सा लुक आ चुका है। टेक्सचरिंग होने के बाद आपको रिटर्न चेक करना है एक बार, बॉर्डर जो हमने बनाई थी वहाँ पर रिटर्न जो है वो बड़े ना लगे हेयर, कहीं भी एक्स्ट्रा ना आए हुए हेयर, वापस एक बार चेक कीजिए। और फाइनली जो है हमारा हेयर कट कंप्लीट हो चुका है। देख सकते हो कितना प्यारा लुक आ चुका है हमारे हेयर्स पे। तो ऐसे ही कुछ स्टेप्स है आपको फॉलो करने हैं इस हेयर कट को करने के लिए। तो चलिए आज के लिए इतना ही। और हेयर कट कैसा लगा, कैसे स्टेप्स लगे हमारे, मुझे कमेंट ज़रूर कीजिए और उनके साथ शेयर कीजिए जिनको भी इस हेयर कट में कन्फ्यूजन है। आई होप आपको वीडियो पसंद आई हो। Thank you so much for watching.